आजो को चर्चा मा राजनेती, राजनेती मा पनी आज मा बर्तमान यो एक दुई दिन को राजनेती को माहोल इस बारे मा चर्चा गर छू इस मा थी बुर्नाको लागी पहिला मा राजनेती करुपले कोहुम इस बारे मा मल्डे धेरे चर्चा पहिलाने गरी साके कुछू राज छोट करीमा राजे रार राजनेती दुबैाई हल गर्ण पर clusters समधान गर्ण पर छू अनने बेखती हूं रहन हल इसको पहिले तका राजी राजनीती दुवे समस्य होना। ये आधीम कालमा मानव जंगल बाट जमीनमा र जमीन लाई भोगन केबल सारेरिक गुजरा को लागी उसको बाउटिक कारे कत्तिपनी भयको थेन। दुवेई चोर हरु विच भयको समधाउता हो यो एक समस्या थियो यो समस्या माने खड़ा भयको और को समस्या हो यो समधान थिये न। त यो राजनितिको हल गरने परच अब को मानव राजनितिको हल गरने मानव हो त यहां मा राजनितिक संगलगनता राजनितिक संसकार बा मत्यों बेक्ति भोई ना, मा बेक्ति गत्रूपले यो मुक्त भायबनी फेरी परिस्थिती गत्रूपले जोडियेको नी हुन्च मयस देश माँछू, यो संपुन जगत संबद्ध तामाच रह यहांको अबस्थामा, यो मसांग पनी जोडियेको हुन्च पैस बारे बोलन पा तो अहिले पहला यो जानों कि म सासक, सासित रशासन इतिनाई सब्द बाट मुक्त अच्छू, यो मुक्त हुनु पर्श मानव, इतिन सब्द बाट मुक्त रहनु पर्शू, सासन, सासक, सासित, मानव जातिमा, यो मुदैन, यो मानव ले अन्य जय बिद्द आलाई, संचालन गर्नकु लागी यो हच सम्म तेहां रहांच, उ संचालक को रूपमा, तर मानव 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 मान न सासित, न सासक, न सासन, यो कही पनी रहां दाई, पहले यो बुजनु परेव इस आखा द्वारा यहनु पनेशत सब अहिले शासक कोछ शासित आमी छाओं रशासन वेवस्था मा तो विचार कुरुप मा अक कमेनिस्थ भनिने सरकार छो जो शासक गत बेक्टिक्तो मा ती दुई डल समायजन भायरे गएका थिए टिबेटिमा सासक मा केपी ओली रार को यही दल मा समायजन भायरे गएका और को पुष्पकमल दाल परचंड इद्वी लाई हामीले केंद्र बिंदुमा राखे राखे रहने गर्षूं सासक मा अहिले अब इद्वी बीज राजनेतिक माहोल जुन बनी रहेको छा आजा रा सासक मा थियो केपी स्वर्मा ओली रो उनी एक रोगी र जीन बेक्ति होन अत्ताइबनी सासन सक्ता मा छन यो सबई भंदा दुरुभाग्य को कुरा हो पहिला द्वी यहां इस तो बेक्ति नहीं छाए ना जो सासक को रूप मा जाव स्थि यो राजनेति मा यो संसार मा नहीं मैं ले देखे और योग के बेक्ति राजनेति क्यों लागि योग्य बेक्ति जो राजनिति लाई हल गर्नको लागे अहले बर्तमान मा राजनिति मा जाऊस राजनिति को हल चो तरति अली पर चो अली ततकाल जाई राजनिति मा जाऊस भन्ने बेक्ति मेरों आखामा यो संसार मा नहीं राजनिति मां संब्लंन भउयक बैक्ति कोही पने छहाई नहीं जो सत्ता मां जाओज येस देस मनाई कि मानव proteg implications तो येस देस मां पनी छाई राजनिति लाई समध्याण कनको लागे ततकाल राजनिति मां जानूपने बैक्ति हो, दार्षणिक बैक्ति जो हमरो जस्तु देश मा डाक्टर योगी विकास नंद जस्तु बेखती लाई मैले अहले ततकाल चुनु परे भने उसलाई सासन मा गार सम्हाल भन थे मेरु आखा मा उपर थे अहले ततकाल लाई इस तेस तैस मा तै यो तो मा होल मैं बंदे न डाक्टर योगी विखास नंद राजनीति मा जाना संभव छा न फेर यो राजनीति लाई हल गान इस तो लाक्ष तर अब को हल इसरी नहीं गणु पाने हूँच राजनीति को हल इसर लब बनाएरा गरने हो पहिला तो दार्षनिक शासक फिर यहां दार्षनिक को एती एती कमी छो फिर तो पून शासक जो ग्यानी हो तो दोलब जस्तो लाग छो फेरी छन छन फेरी उनिहरू ते शासन सत्तामा जानको लागी असंभवर जस्ते ओसो जस्तो दार्षनिक ग्यानी ले भंधियो राजनिति गियां रो कुकूर लाई कुकूर ला राजनिति गियां लाई मेरो आश्रम मां बंधेज इस तो भासा बल थे हो उसलिए राजनिति लाई कुन रूप मां हैर ने थे हो यह तो हमेले जाने हो तो इज्ञानी दार्षनिक राजनिति मां जाना को लागी इती संभाव जस्तो लाग चा तो इपनी फेरी जानु नहीं परने चा गए न भाने राजनिति को हाल नहीं उटें बुद्ध राजनिति गियां बन्नु परने चा इसको हाल करना को लागी या सभाई बुद्ध बन्नु परने चा तब यो राजनिति हाल हुन छा फिर बन्नु परने यहीं नहीं हो बुद्ध बन्ने होईना बुद्ध को चेतनिस्तर जुन्तियों त्यों बन्ने हो अब फेरी ए महर्माऊं पहिला तो अहीले जसले सासन सत्ता संचालन करी रहेको छो उय योग्य बेखती होईना रफेरी इसले हटायर और कुद्ध जानि योग्य बेखती छो त्यों राजनितिक महाल मा नहीं छाई ना फेरी पनी कम से कम बन्नेता छो अलिकती बन्नेता छो यहां पुस्प कमल दहाल जो राजनिति संग लड़ देई यहां समाय को युटा बेखती जो हो उसले सासन सत्ता को थोरे समाय सासन घन पायेको तो थियो फेरी तरह त्यों आजको केपी स्वर मा ओली को जस्तो अनुकूल महाल मा पायेको थिये ना तो उसको लागी एक अबसर दिनों नहीं परने छो इस पाटी को महाल मा इस बंदग बाही रखो तो चर्चा इहां ना गरों तो अब केपी स्वर मा ओली अहीले फिरी राजनितिक महाल मा जुन सीमा बिभाद थियो जुनरूप मा उनि उभियगहा थिए तियो रूमबात औहीले केही समाई उनि नहीं सत्ता मा रहन उपर छा इस्तुपनि लाग था यह उचित्पनि हो फिरी उनि अहीले नहीं सत्ता बाट हटाईये भने भारत को आखहमा भाष्ट को मुख मुख, भारत को मुख भनेको के संचार मात्ये, भारत को मुख अईले इस तो गेडित बनेको छा कि यो विश्षो मां, राजनित्ती मां, राजजी मां ते इस तो गेडित मुख अंतक कहीं बनी छाए तो भारत को मुख ते ती घेडित बनाईयेकोछ वा भारत को संचार मात्ये, ते घेडित रूप मां एस भारत को अईलेको शासन सक्ताले, उपयोग करी रहेकोछ, ती यो दुरभाग गेच, यो हाम्रों लागी होई ना, यो भारत को लागी, रो यो पूरा राजनिती को अब को लागी नहीं कि विक्रीत रूप हो कि जस्तों हमें साशन मां उत्तर को रिया लाई विक्रीत रूप एक्षां एसरी नहीं संचार माध्यमां विक्रीत रूप भारत लाई है ना पारेज साशन मां विक्रीत रूप किंग जोन उन लाए अहिले हमें परतमान रूप मां देखे जस्ते ही संचार माध्यम को विक्रीत रूप भारत को शाशकले उप्वयोग फिर तेहां सबई होई ना कि जो भारत को साशन अहिले को बतमान साशन लाए साथ दी रहेगाद नोह रूप मोग तेटाने करित साई को रूप भाय रूप अंदधाकार उत्तर कुरिया माच साशन को अंधकार तेहां पनी संचार माध्यमले जुन अंधकार फई लाइड है काचन इद्वी लाइखामेले ठीक संगर देखने पार्ने चा तो अहले त्यों मुख भारत को मुख मां भारत को आखा मां फेरी अहले तत्काल कि एपी शर्मा ओली लाई नहटाउनु राम्रो जस्तो लाज फेरी उनको स्वास्थे राउनको जिनता ले गर्दा हर्दा पनी फारक नपर्नु युपनी सक्ते छ फेरी सक्तामा जाने को अहले तत्काल लाई उस्प कमल दहाल नहीं जानु उपयुक्त होंच उसको लागियो अंतीम अवसर हो उसला हमले छोटो समय अनकोलता मां हेरना पाएला अब छोटो समय अनकोलता द्वारा एदे ने कपाले उसलाई दियो भन होने शासन सक्ता दियो भने उसलाई पने देहने छों और अनि हम्रों आखा मां जो असासन गर्ण लाइक राजनिती मां अग्रपन्ती मां थी पुनी हरू सभई सखाब भयर जाने छां अनि हामेले अन्त आखा लाना सकने छां अहिले अन्त आखा लाना सके कर छाई नौ एक योग या था अहिले को राजनिती के महावल लाए नहीं भंग अगरों अतेंत अभन्ना नहीं नसकीने अवस्था मां छां यो भंग अभय भने उता फेरी राजनिता ले आखा लाई रहेको छो फिर माले असलाई संकेत गरे को खईय यो संभाव साईनब बरू इस तो महोल बनोस जहां परत छे जन ताले मत दियरा राश्टपति ये शाचन को रूप इस मान जाना सकने महोल बनना सकने इस्तित्यमा जाना सकें भने थोरी हथ सम्माद ठीक होन्थेओं फिर यो पुस्प कमल धाल लेता ये स्विकार ना सकते फिर एमाले पुर्वा एमाले यो पाथी फुट यो भने उसले स्विकारला भने मला लाग दे तो यो पाथी फुटनु भने इस हिसाब मा ठीक ज़ा कि यो शासन परना ले नहीं गलत भाय यो समसधी रूप बाठा जुन हामी शासक छांचाओं यो ठीक भाय ना पर तेछी जनता बाठा जाने शासक चाहियो इसको लागी अहीले राजनीतिक महवर में जे भाय रहेको छा इसलाए अनुकूल जुन रुप मा बन छा तो उही खा खालको सासक जाओस या यह पाति नहीं बिभाजित भायर जाओस रपचन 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 भायर जाने शन फिर न बाबुदा म उसका अरू अरू उछन उनीहरो इसको लागी अनुकूल शन पर तेछे जनता को मत-मत भाठा शासक बने इस तो खालको महव्रको लागी उनीह पर अन्युकुल छन बरू पाटि बिभाजन नहीं ठीक यह कि मैं इस भित्रत राजनीतिक संस्कार लाइत मैं जान दीना पर इस माथे मा धेरे बोल्लीना मैं राजनीतिक समाधान जाहिं चाहिं यू समस्य हो यू यसलाई समाधान गानी यसरी यू मैं ले आन्त देख्या गाने छू यहां आजलाई दिने